Hello everyone, welcome to A plus Academy. दोस्तों, आज का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, भारत में कौन सा चीज़ कहाँ सबसे ज़्यादा पाया जाता है। जैसे एग्जांपल ले लो, गोल्ड कहाँ पाया जाता है, बॉक्साइट कहाँ पाया जाता है, वगैरह वगैरह। ये सभी ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो बार बार पेपर में पूछे जा रहे हैं। तो आज के वीडियो में हम ये सब इंपॉर्टेंट मिनरल्स को डिस्कस करेंगे। तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला है बॉक्साइट। बॉक्साइट कहाँ सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो बॉक्साइट जो है वो उड़ीसा राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला है जिंक। जिंक सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो जिंक जो है वो राजस्थान राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। नेक्स्ट है आयरन। आयरन सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो आयरन जो है वो झारखंड राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला है क्रोमाइट। क्रोमाइट सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो क्रोमाइट जो है वो सबसे ज़्यादा उड़ीसा राज्य में पाया जाता है। मतलब कि बॉक्साइट और क्रोमाइट कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो उड़ीसा राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला है लेड। लेड सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो लेड जो है वो राजस्थान राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। नेक्स्ट है सिल्वर। सिल्वर सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो सिल्वर भी राजस्थान राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। मतलब कि जिंक हो गया, लेड हो गया और सिल्वर कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो राजस्थान राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला है मैग्नेसाइट। मैग्नेसाइट कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो मैग्नेसाइट जो है वो तमिलनाडु राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। नेक्स्ट है गोल्ड। गोल्ड सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो गोल्ड जो है वो कर्नाटक राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। ये जो गोल्ड है इसके बारे में RRB NTPC के पेपर में पूछा जा चुका है। और कर्नाटक में सबसे बड़ा खान जो है वो है कोलार खान, जो कि के जी एफ टू मूवी जो है वो इसी से तो रिलेटेड है। तो पक्का ये याद रहने वाला है कि गोल्ड कहाँ पाया जाता है, तो कर्नाटक में पाया जाता है। अगला है मैग्नीज। मैग्नीज सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो मध्य प्रदेश में पाया जाता है। अगला है फॉस्फोराइट। फॉस्फोराइट कहाँ पाया जाता है? तो फॉस्फोराइट जो है वो राजस्थान राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। देखिए राजस्थान तो यहाँ पे लीड कर रहा है क्योंकि यहाँ पे लेड पाया जाता है, जिंक पाया जाता है, सिल्वर पाया जाता है और अब फॉस्फोराइट भी यहाँ पाया जाता है। अगला है लाइमस्टोन। लाइमस्टोन सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो लाइमस्टोन जो है वो राजस्थान राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। और नेक्स्ट है कॉपर। कॉपर सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो कॉपर भी राजस्थान राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। मतलब कि हो गया phosphorite, limestone, copper, lead, zinc, ये सारा कुछ कहाँ पाया जाता है? तो राजस्थान राज्य में पाया जाता है। नेक्स्ट है ग्रेफाइट। ग्रेफाइट सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो ग्रेफाइट जो है वो उड़ीसा राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला है यूरेनियम। यूरेनियम कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो यूरेनियम जो है वो आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा पाया जाता है।
नेक्स्ट है माइका। माइका कहाँ सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो माइका जो है वो आंध्र प्रदेश राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला है टिन। टिन सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो टिन जो है वो छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला है कोबाल्ट। कोबाल्ट सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो कोबाल्ट जो है वो झारखंड राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। नेक्स्ट है कोल। कोल सबसे ज़्यादा कोयला कहाँ पाया जाता है? तो कोयला जो है वो झारखंड राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला है टंगस्टन। टंगस्टन जो है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो टंगस्टन जो है वो कर्नाटक राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। और कर्नाटक में क्या पाया जाता है? तो गोल्ड भी जो है वो कर्नाटक राज्य में गोल्ड भी पाया जाता है। के जी एफ टू से तो याद रहेगा। अगला है डायमंड। डायमंड सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो डायमंड जो है वो मध्य प्रदेश राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला है निकेल। निकेल सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो निकेल जो है वो उड़ीसा राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। हम लोगों ने उड़ीसा राज्य से क्या क्या देखा? तो बॉक्साइट भी उड़ीसा राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है और निकेल भी सबसे ज़्यादा उड़ीसा राज्य में पाया जाता है। अगला है थोरियम। थोरियम जो है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो थोरियम जो है वो केरला में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। नेक्स्ट है जिप्सम। जिप्सम सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो जिप्सम जो है वो राजस्थान राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। अगला है पेट्रोलियम। पेट्रोलियम कहाँ पाया जाता है? तो पेट्रोलियम जो है वो भी राजस्थान राज्य में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। मतलब कि राजस्थान जो है एकदम लीड कर रहा है। राजस्थान में क्या क्या हो गया? तो कॉपर हो गया, लेड हो गया, limestone, zinc, silver, phosphorite, gypsum और पेट्रोलियम। ये सबसे ज़्यादा कहाँ हो गया? तो राजस्थान राज्य में। उड़ीसा राज्य से क्या क्या पाया जाता है, कौन कौन सा मिनरल्स? तो उड़ीसा से बॉक्साइट, ग्रेफाइट, क्रोमाइट और निकेल पाया जाता है। केरला से हो गया थोरियम और कर्नाटक से क्या हो गया? तो कर्नाटक से था गोल्ड और टंगस्टन। झारखंड से है आयरन, कोल, कोबाल्ट। छत्तीसगढ़ से टीन। राजस्थान से क्या क्या हो गया? तो राजस्थान से copper, lead, limestone, zinc, silver, phosphorite, gypsum और पेट्रोलियम। मध्य प्रदेश से क्या हो गया? एमपी से, तो एमपी में क्या क्या पाया जाता है? मध्य प्रदेश डायमंड, हीरा और मैग्नीज। और आंध्र प्रदेश से यूरेनियम। सो गाइज, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई हो। प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.